आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, GST में हुए हैं बड़े बदलाव। अरे सर क्यों झूठ बोल रहे हो, कोई बड़े बदलाव नहीं हुए, दो तीन अमेंडमेंट है। भैया ये जो दो तीन अमेंडमेंट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इस इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट को डिस्कस करने के लिए हमने अपने यूट्यूब चैनल पर बुलाया है दीपक गुप्ता सर को, डीजी सर को, जो कि हमारे को डिटेल में समझाएंगे। क्योंकि सर ये अमेंडमेंट ना मुझे समझ नहीं आई, मैंने तीन चार बार पढ़ ली, मुझे समझ ही नहीं आई अमेंडमेंट, तो मैंने सोचा कि आपके साथ ही डिस्कस करें।
अच्छा जी, अच्छा जी,
तो सर ये दो अमेंडमेंट क्या है एक बार डिटेल में बताइएगा और किन किन सेक्टर को ये इम्पैक्ट कर सकती है उसके बारे में भी एक बार आप बताइएगा प्लीज।
जी बिल्कुल। सबसे पहली बात तो आज के BUDGET से मैं बहुत खुश हूँ। मैं इसलिए खुश हूँ बिकॉज मुझे लगा था कि अब की आप फिर से GST में भर भर के अमेंडमेंट्स ना दे दें। GST जैसा चल रहा है इसका माहौल तो बहुत टेंशन लग रही थी, बट बहुत ही अच्छा BUDGET रहा कि GST की इन्होंने अब की बार सिर्फ दो ही अमेंडमेंट करी। और अमेंडमेंट भी जो है वो क्वाइट सिंपल है। सबसे पहली अमेंडमेंट जो है वो इन्होंने आईएसडी को लेकर करी है, इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर। सभी लोगों को, सुनने वालों को पता होगा हमारे पास GST में एक इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर का कंसेप्ट होता था। लाइक ब्रीफ में मैं आपको कंसेप्ट बोल देता हूँ कि मान लीजिए हमारे पास एक कंपनी है जो कि मल्टी लोकेशनल है, उसका हेड ऑफिस है और उसकी ब्रांच ऑफिस है और ये सेपरेटली रजिस्टर्ड है। तो आप जानते हैं GST में सभी यूनिट्स को डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन जो है वो बुलाया जाता है। अब इसमें ये कहा जाता था कि मान लीजिए जो हेड ऑफिस है उसके पास जो है वो इनवॉइस आया इनपुट सर्विसेज का, बट जो सर्विस है वो एक्चुअल में या तो ब्रांच ऑफिस के लिए ली गई या फिर हेड ऑफिस और ब्रांच ऑफिस के लिए ली गई या कई सारी ब्रांचेस थी उसके लिए कॉमन ली गई।
जी।
तो हमारा आईएसडी का मैकेनिज्म होता था जो कि ये कहता था कि इनवॉइस जब हेड ऑफिस के पास जाएगा तो वो जो हेड ऑफिस होगा वो उसका आईटीसी लेगा और आगे जो होगा डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, और इस डिस्ट्रीब्यूशन के पर्पस के लिए उसे अपने आप को आईएसडी का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा और ये कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन जो था वो होता था। अब लेकिन हो क्या रहा था, प्रैक्टिकली ये देखा गया था कि कुछ हेड ऑफिस क्या करते थे, उनके पास सर्विस का जब इनवॉइस आता था तो वो क्रेडिट लेते थे, बट आगे आईएसडी का रजिस्ट्रेशन करा के क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूट करने की बजाय वो क्रॉस चार्ज कर देते थे। क्रॉस चार्ज मेरे ख्याल से सबको पता होगा, बट फिर भी सिंपल वर्ड्स में बता देता हूँ कि बैकएंड से इनवॉइस आया, उन्होंने उसका आईटीसी लिया और फिर उस सप्लाई के लिए चार्ज करते हुए एक normal tax invoice as a supplier जो था वो deemed distinct person branch office को जो है वो इशू कर दिया। ठीक है, अब इसको लेकर के ऑफिसर्स का ये कहना था कि नहीं नहीं, अगर आप इस तरीके से क्रॉस चार्ज कर लोगे तो फिर वो जो आईएसडी का जो मैकेनिज्म हमने बनाया है वो तो उसकी रिक्वायरमेंट आपने बेकार कर दी, ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको उसे आईएसडी के रूट के थ्रू ही डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए। बट लोगों ने प्रैक्टिकली ऐसा कर दिया था। तो फिर अभी रिसेंट में ही सीबीआईसी की तरफ से एक सर्कुलर इशू किया गया 2023 में। तो ये सर्कुलर नंबर 199/11 2023 है। इसमें जो था सीबीआईसी ने क्लैरिफाई किया जी आईएसडी का जो मैकेनिज्म GST के लॉ में है वो मैंडेटरी नहीं है।
वो मैंडेटरी नहीं है। तो अगर कोई हेड ऑफिस है वो एज एन आईएसजी रजिस्ट्रेशन करके आईएसजी इनवॉइस के थ्रू आईटीसी बांट रहा है तो वो भी ओके है, और अगर वो आईएसजी के इनवॉइस की बजाय क्रॉस चार्ज करके एज अ सप्लायर इनवॉइस दे रहा है तो वो भी चलेगा। ठीक है जी। ऐसा उन्होंने मोस्ट प्रोबेबली इसलिए किया कि जो पास्ट में हो चुका था वो डिस्टर्ब ना हो, लेकिन आगे उनकी इंटेंट क्लियर थी कि नहीं भाई हमारा आईएसजी का मैकेनिज्म हमने जो बनाया है तो वही जो है वो फॉलो होना चाहिए। तो अब बेसिकली ये जो अमेंडमेंट हुई है उसकी सोल इंटेंट एंड पर्पस ये है कि उन्होंने क्रेडिट का डिस्ट्रीब्यूशन मैकेनिज्म आईएसजी वाला जो है वो मैंडेटरी कर दिया है। अब अपनी इस इंटेंट को मटेरियलाइज करने के लिए उन्होंने अमेंडमेंट करी क्या है, उन्होंने जी आईएसजी की जो डेफिनेशन है वही जो है वो चेंज कर दी है। सेक्शन 261 ऑफ सीजीएसटी एक्ट में जो डेफिनेशन थी उसको चेंज कर दिया गया है और उस डेफिनेशन की वर्डिंग्स वो जो है अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें ये स्पेसिफिकली रिफ्लेक्ट हो रहा है कि अब जो आईएसजी होगा he it shall be liable to distribute the ITC in respect of the invoices, मतलब liable to distribute मतलब mandatory sense में जो है वो उसको कर दिया गया है। ठीक है जी। इसके अलावा डेफिनेशन में एक और रिफ्लेक्शन जो उन्होंने देने की कोशिश करी है, पहले डेफिनेशन ये कहती थी कि कोई ऑफिस है सप्लायर का, उसको इनवॉइस रिसीव हो रहे हैं टुवर्ड्स द इनपुट सर्विस और उसका क्रेडिट वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है। अब प्रॉब्लम आई, मान लीजिए उस हेड ऑफिस के पास एक ऐसी सर्विस आई जो कि उसने किसी अनरजिस्टर्ड सप्लायर से ली और वो सर्विस है आरसीएम वाली, तो अनरजिस्टर्ड सप्लायर से हेड ऑफिस के पास जब आरसीएम वाली सर्विस आई 9394 कुछ भी हो सकता है, तो उसके रिस्पेक्ट में सप्लायर उसे टैक्स इनवॉइस देगा ही नहीं, उसमें तो हेड ऑफिस को पहले आरसीएम की टैक्स लायबिलिटी पे करनी होगी और खुद ही उसका सेल्फ इनवॉइसिंग जो होगी वो करनी होगी। तो उस सेल्फ इनवॉइसिंग के बेसिस पर भी वो आईटीसी आएगा जो कि आगे चेन में जाना चाहिए, तो उसकी क्लैरिटी डेफिनेशन में नहीं थी, उस क्लैरिटी को उन्होंने साथ में जो वो डेफिनेशन में इंट्रोड्यूस कर दिया है। तो नई डेफिनेशन क्लियर कट ये कह रही है कि आईएसजी वो ऑफिस होगा सप्लायर का जो कि क्रेडिट आगे डिस्ट्रीब्यूट करेगा, चाहे वो पीछे से टैक्स लग के आया हो इनवॉइस के साथ या नॉर्मल इनवॉइस के साथ आया, उसने आरसीएम में टैक्स पे किया हो, कैसा भी टैक्स हो वो आगे जो आगे ब्रांच ऑफिस के लिए एट्रीब्यूटेबल है उनको डिस्ट्रीब्यूट करेगा और उसके लिए उसे अपना आईएसजी का रजिस्ट्रेशन कराना ही पड़ेगा। आई होप ये बात सब लोगों को जो होगी वो समझ आ गई होगी।
अगर मैं नटसेल में बात करूं तो पहले सप्लायर के पास दो चॉइस होती थी, या तो वो क्रॉस चार्ज कर ले, ठीक है, या वो क्या कर ले आईएसडी कर ले।
बिल्कुल।
क्रॉस चार्ज करते हुए वो फायदा उठा लेता था कि जिस ब्रांच को आईटीसी की जरूरत है उसे बांट देता था, और क्रॉस चार्ज पे कंट्रोल भी नहीं होता था गवर्नमेंट का। तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं भाई क्रॉस चार्ज नहीं करना है आप, आपको जब हमने आईएसडी के दो सेक्शन बनाकर दिए हैं, ठीक है, बीस इक्कीस दो सेक्शन हमने बनाकर दिए, आप इसे ही फॉलो करो। लेकिन वहां पर सप्लायर पहले कहता था भाई कहाँ लिखा है कि उसे ही फॉलो करना है, मैं तो नहीं करता, मैं तो क्रॉस चार्ज करूंगा।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन अब डेफिनेशन ही चेंज कर दी कि अगर तुमने अपनी ब्रांच के बिहाफ पर, ठीक है ना, अपने डीम डिस्टिंक्ट पर्सन के बिहाफ पर कोई भी सर्विस ली है, ठीक है, आपके पास बिल आया तो अब आपको आईएसडी ही करना पड़ेगा, आप उसका क्रॉस चार्ज कर ही नहीं सकते। तो इसलिए इन्होंने आईएसडी की सर डेफिनेशन को ही चेंज कर दिया।
बिल्कुल।
तो आईएसडी का मीनिंग पहले कुछ और था, अब मीनिंग कुछ और आ गया। और दूसरी बात, सर इसमें जो ये आरसीएम वाली बात है पहले डेफिनेशन में नहीं थी, तो इन कोई व्यक्ति कह सकता था कि भाई मैं तो नहीं पे कर रहा आरसीएम, क्योंकि भाई मैं तो सिंपल रजिस्ट्रेशन ले रखा है, मैं तो नहीं करूंगा पे।
नहीं थी।
तो अब इन्होंने बोल दिया कि नहीं भाई अगर आप आईएसडी का रजिस्ट्रेशन लेते हो तो आपको 9394 की सर्विसेज पर आरसीएम भी पे करना है, ठीक है ना, और उसके बाद आपको उसे डिस्ट्रीब्यूट भी करना है। सर इसमें कुछ एडिशन आपका?
हाँ नहीं, इसमें मैं थोड़ा सा आपको जो होगा वो करेक्ट करूंगा।
हम्म हम्म
देखो जहां तक आरसीएम की बात है तो वो ये स्टैंड तो नहीं ले सकता था कि मैं पे नहीं करूंगा, पर हाँ वो ये मजबूत स्टैंड ले सकता था कि मैं ये जो आरसीएम वाला टैक्स पे कर रहा हूँ इसका डिस्ट्रीब्यूशन मैं क्रॉस चार्ज से ही करूंगा।
हम्म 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 ठीक है,
क्यों? क्योंकि आपके आईएसजी में वो रिफ्लेक्शन आ ही नहीं रहा, ठीक है।
आ ही नहीं रहा, ठीक है, ठीक ठीक है
बट आज की डेट में वो ये स्टैंड ले नहीं पाएगा, लॉ ने क्लियर कर दिया भाई साहब, पीछे से टैक्स लग के आए या आप सेल्फ इनवॉइस पर पे करो, आपको आईएसजी के रूट के थ्रू ही करना पड़ेगा।
ठीक है, ओके, करना करना पड़ेगा, अब आपको क्रॉस चार्ज बिल्कुल नहीं कर
दू-, दूसरी इसमें बात मैं अब आपको ये बता दूं, अब आप में से कई यूजर्स जो होंगे उनके माइंड में ये भी क्वेश्चन आएगा, सर ये तो डेफिनेशन है, डेफिनेशन कैसे बोलेगी कि आपको ये मैंडेटरी करना ही पड़ेगा?
जी।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो, डेफिनेशन नहीं क्रिएट करेगी।
हम्म
तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, जो सेक्शन 20 आईएसडी का होता था, सेक्शन 20 में ये मैसेज लिखा,
ठीक है, हम्म हम्म ओके, हम्म
ठीक है ना, और उस मैसेज के हिसाब से, उसकी स्पिरिट के हिसाब से आईएसडी की डेफिनेशन जो है वो चेंज कर दी।
ठीक है,
सेक्शन 20 हमारे पास जो होता था उसको <coughs> सब्स्टिट्यूट कर दिया गया है और उस सेक्शन में ये स्पेसिफिकली लिखा गया है कि अगर ऐसी सिचुएशन है जहां पर ऑफिस के पास डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्संस वाली सर्विसेज के बिल आ रहे हैं तो उसे अपने आप को आईएसडी के तौर पर रजिस्टर्ड कराना ही पड़ेगा।
हम्म
और इसके अलावा इस सेक्शन 20 के तहत उन्होंने एक और मेजर जो चेंज किया है, पहले क्या होता था, आईएसडी जब क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूट करता था तो क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूशन करने का तरीका क्या होगा वो सेक्शन 20 में मैनर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो थी वो लिखी हुई थी, but at the same point of time there was a rule 39, उसमें भी उसी क्रेडिट के डिस्ट्रीब्यूशन की बड़ी सारी बातें लिखी हुई थी जिसकी वजह से डुप्लीकेसी हो रही थी।
ठीक है।
कुछ बातें सेक्शन कह रहा था, कुछ बातें रूल कह रहा था। अब उस डुप्लीकेसी को भी उन्होंने अवॉइड कर दिया है और अब उन्होंने सेक्शन में ये स्पेसिफिकली लिख दिया है द मैनर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो होगी वो आपको रूल्स में ही जो होगी वो बताई जाएगी। तो अकॉर्डिंगली जो एसोसिएटेड रूल नंबर 39 होता था उसमें भी आप देखेंगे जल्दी ही अमेंडमेंट आएगी, बिकॉज पहले जो एक्ट में बातें होती थी डिस्ट्रीब्यूशन वाली वो भी सारी अब वो कहां लिखेंगे, रूल्स में ही लिखेंगे। तो दैट्स अ सिंपल चेंज जो कि उन्होंने आईएसडी से रिलेटेड किया है। और बाकी आप सब लोगों को पता ही है कि आईएसडी जब भी, भी क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूट करता है तो उस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए उसे अपना आईएसडी इनवॉइस इशू करना होता है एज पर रूल 54। उस बारे में भी यहाँ एक्ट में जो है वो proper reflection as it is रखा गया है।
अच्छा सर एक अमेंडमेंट हो रहा है, ये एक नई पेनल्टी और इंसर्ट करी है सेक्शन 122 ए में, ये किस चीज की पेनल्टी है सर?
सेक्शन 122 ए नया पेनल्टी प्रोविजन इंट्रोड्यूस हुआ है। थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड दे देता हूँ। गवर्नमेंट देखिएगा GST में हमेशा ट्रैकिंग करती रहती है कि कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पर GST में टैक्स इवेजन जो है वो मैसिवली प्रिवेल हो रहा है। तो गवर्नमेंट ने देखा था कि कुछ स्पेसिफाइड गुड्स है जिसके रिस्पेक्ट में मैसिव टैक्स इवेजन हो रहा है, like pan masala, tobacco and so on.
उन्हें दिक्कत आ रही थी इस टैक्स इवेजन को कंट्रोल करने के लिए, तो इन्होंने इसको कंट्रोल करते हुए लास्ट टाइम मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूं। उन्होंने क्या किया था, इसमें एक्सपोर्ट रिलेटेड अमेंडमेंट करी थी, एक्सपोर्ट में टैक्स इवेजन जो हो रहा था उसको कंट्रोल करने के लिए। हमारे पास सेक्शन 16 जीरो रेटेड सप्लाई का कंसेप्ट होता है, उसमें हमारे पास दो रूट होते हैं, एक जिसमें आप अंडर बॉन्ड करते हैं आईटीसी का रिफंड ले लेते हैं, दूसरा जिसमें आप आईजीएसटी पे करके आईजीएसटी का रिफंड ले लेते हैं। तो उन्होंने अमेंडमेंट ये करी थी लास्ट टाइम कि कुछ सेक्टर्स के लिए उन्होंने बोला था आईजीएसटी का रिफंड रूट जो होगा वो अप्लाई नहीं होगा, और उसमें हमारे पास ये pan masala, tobacco and so on list of goods थी जिसके लिए उन्होंने बैन किया था। अब उससे एक्सपोर्ट रिलेटेड जो फ्रॉड्स थे उन गुड्स के वो तो कंट्रोल हो गए थे। अब उन्होंने कहा अब जो डोमेस्टिक सेक्टर में भी इनकी सप्लाई चेन है वहां पर भी फ्रॉड होता है, तो उसको कंट्रोल करने के पर्पस के लिए अब रिसेंट में उन्होंने जनवरी 2024 की ही बात है, एक स्पेशल प्रोसीजर नोटिफिकेशन इशू किया था। ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, notification number four oblique two thousand twenty four. The is section 148 under CGST act, जिसमें गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि GST के लॉ में जो भी प्रोसीजर नॉर्मल लिखे हुए हैं उन नॉर्मल प्रोसीजर से डेविएट करते हुए वो किसी भी रजिस्टर्ड पर्सन के लिए स्पेशल प्रोसीजर से स्पेशल कंप्लायंसेस के रिक्वायरमेंट डाल सकती है। तो उन्होंने इस नोटिफिकेशन के थ्रू ये बोला था जी नोटिफाइड गुड्स के जो मैन्युफैक्चरर होंगे उनको हम स्पेशल तरीके से टैक्स करेंगे, उन्हें अपना नॉर्मल तरीके से हम टैक्स नहीं करेंगे। और वो स्पेशल तरीका जो था वो सिंपली बेसिकली था capacity based taxation. Capacity based taxation ये बेसिकली एक्साइज लॉ का कंसेप्ट होता था, इसको उन्होंने जो है वो यहाँ पर बोरो कर लिया, जिसमें उन्होंने बोला जी अगर कोई मैन्युफैक्चरर है नोटिफाइड गुड्स का जिस पर भी हमें टैक्स इवेजन लगता है, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम उसको बोलेंगे कि भाई साहब आपसे हम आपकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी बेस्ड ड्यूटी है वो लेंगे, ठीक है जी। और उसके लिए बेसिकली हम आपको एक डीम्ड वैल्यू नोटिफाई कर देंगे कि आप कितनी मशीन्स के साथ ऑपरेट कर रहे हो कैपेसिटी के पर्पस के लिए, और उसके बेसिस पर एक डीम्ड सम जो होगा वो हम आपसे कैलकुलेट करवा लेंगे, ठीक है जी। अब मशीनरी दो तरीके की हो सकती है, production machinery and packing machinery. तो ये बेसिकली जैसे पान मसाला टोबैको के लिए रिटेल पाउचेस को कंट्रोल करने के पर्पस के लिए, तो उन्होंने बेस जो सेलेक्ट किया है वो पैकिंग मशीन जो है उसको सेलेक्ट किया है। तो अब अगर एक एक्स यूनिट है जो कि पान मसाला टोबैको जैसे गुड्स बना करके पाउचेस में बेचती है, तो उसको ये स्पेशल प्रोसीजर नोटिफिकेशन ये कहता है उसको अपनी फैक्ट्री में जितनी भी पैकिंग मशीन्स होंगी उन पैकिंग मशीन्स को रजिस्टर कराना पड़ेगा विद द अथॉरिटीज, और उन पैकिंग मशीन्स के लिए एक डीम्ड ड्यूटी अमाउंट जो उन्होंने बोला होगा वो जो होगा वो पे करना पड़ेगा। तो पूरा आप कंट्रोल का बेस क्या बन गया, पैकिंग मशीन। तो अब इससे एसोसिएटेड उन्होंने अमेंडमेंट करी है फाइनेंस बिल 2024 में, ये जो पेनल्टी का प्रोविजन है 122 ए में अब ये कहा गया है वो पर्सन जिसको हमने ये स्पेशल प्रोसीजर बताया और कहा कि पैकिंग मशीन रजिस्टर्ड करानी है, अगर उसने किसी पैकिंग मशीन को रजिस्टर्ड नहीं कराया तो जो रजिस्टर्ड नहीं कराया उसके लिए उसको जो होगी वो पेनल्टी One lakh rupees for every machine जो कि रजिस्टर्ड नहीं कराई वो जो होगी वो पे करनी पड़ेगी।
पड़ेगी,
One lakh rupees CGST and equivalent SGST में भी आएगी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और प्लीज आप ध्यान में रखिएगा ये जो पेनल्टी का प्रोविजन है ये स्पेसिफिक है for non registration of the packing machine.
मशीन, ठीक है,
अगर आपकी पैकिंग मशीन रजिस्टर्ड है बट आपका डिफॉल्ट कुछ और है, आपने टैक्स नहीं पे किया, आपने रिटर्न्स वगैरह जो है वो नहीं करी, तो उसके लिए जो otherwise already existing penalty provisions हैं उन्हीं में एक्शन जो होगा वो लिया जाएगा, ठीक है जी। इसके अलावा उन्होंने क्या बोला, non registration of the machine होगा तो पेनल्टी तो लगेगी लगेगी, वो जो मशीन रजिस्टर नहीं कराई वो liable to seizure and confiscation भी होगी।
ठीक है, हो जाएगी।
बट एक रिलीफ साथ में दे दिया कि भाई साहब चलो हमने पेनल्टी लगा दी, मशीनरी का सीजर कन्फिस्केशन भी कर लिया, बट अगर आप अपना डिफॉल्ट समझ के अब भी, भी सुधरना चाहते हो तो हमने क्या बोला, पेनल्टी पे कर दो, मशीन को रजिस्टर करा लो, हम आपकी मशीन जो होगी वो कन्फिस्केट फिर नहीं करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
That's the amendment.
तो अगर मैं नटशेल में बात करूं तो अगर कोई तंबाकू मैन्युफैक्चरर था, उसके पास दस पैकिंग मशीन थी, ठीक है ना, उसने क्या करा, आठ को रजिस्टर करा लिया कि भाई दो मशीन का माल कच्चे में बेच देंगे, ठीक है ना, आठ को रजिस्टर करा लिया, आठ पे अपना टैक्स पे कर रहा है कि भाई पर मशीन एक लाख रुपए, दो लाख रुपए, चार लाख रुपए जो भी है वो पे कर रहा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हम्म हम्म
अब क्या हुआ, विजिट हुई तो विजिट होने में पाया गया कि भाई दस मशीनें हैं, तो उन्होंने भाई जो दो मशीनों पे तुम एक साल से इन मशीनों को खरीद के और इस पे बेच रहे थे वो तो टैक्स लगाएंगे लगाएंगे, और चूंकि तुमने दो मशीन रजिस्टर नहीं कराई तो उन पे एक एक लाख रुपए की पेनल्टी लग जाएगी, ठीक है, पर मशीन के हिसाब से, ठीक है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल पर मशीन के हिसाब
अब उसके बाद वो कहेंगे भाई हम इसे जब्त करके ले जा रहे हैं।
बिल्कुल।
अब मशीन हो सकती है वो दो करोड़ की हो, चार करोड़ की हो, ठीक है ना।
बिल्कुल।
तो वहां पर ऐसे क्या करेगा कि भाई जो मैंने टैक्स की चोरी करी है वो ले लो, जो पेनल्टी है वो ले लो, और इन मशीनों को जब्त मत करो, ठीक है ना।
बिल्कुल
मैं अभी की अभी तीन दिनों के अंदर अंदर इन मशीनों को रजिस्टर करा लेता हूँ और जो आपकी पेनल्टी है वो पे कर देता हूँ, मेरी मशीनों को छोड़ दो।
बिल्कुल बिल्कुल जी, आपने बिल्कुल सही से समराइज किया।
तो ये वाली चीज उन्होंने बोली है। तो यहाँ पर जो इंडस्ट्री इन सारे गुड्स में डील कर रही है तो वो ध्यान रख ले कि उनके ऊपर अगर उन्होंने इस प्रोसीजर को फॉलो नहीं करा, इस नोटिफिकेशन को फॉलो नहीं करा, क्योंकि ये एक जनवरी 2024 से है, ठीक है ना, ये नोटिफिकेशन एक जनवरी 2024 से, तो अगर नोटिफिकेशन फॉलो नहीं करा तो पेनल्टी लग जाएगी। दूसरी चीज, जिनके ऊपर क्रॉस चार्ज, ठीक है ना, बनता था, करा लेते थे क्रॉस चार्ज में कि भाई चलो आईएसडी का झंझट छोड़ो क्रॉस चार्ज कर लो, तो अब उन्हें क्रॉस चार्ज करना बंद करना पड़ेगा और आईएसडी ही करना पड़ेगा। ये दो मेजर चेंजेस है और ये दोनों चेंजेस विद एग्जांपल आपको हमारी इस महीने की मैगजीन में मिल जाएंगे, और जो इनकम टैक्स के सारे चेंजेस है वो भी हमारी मैगजीन में मिल जाएंगे, और उसके अलावा फोर्टी थ्री बी के अंदर जो चेंजेस है, बाकी सारे चेंजेस जो पूरे महीने आए जनवरी में मैगजीन के अंदर मिल जाएंगे। तो फटाफट से बजट स्पेशल मैगजीन को सब्सक्राइब करा लो, चैनल को लाइक कर दो, और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में फटाफट से लिखकर बता दो। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद, और सर आपका भी धन्यवाद कि आपने इन प्रोविजंस को बैक में जाकर डीपली हमें समझाया है।
Thank you जी,
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू जी।
वेलकम जी।